नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अंकित इंस्पार्स इंडिया पर, मैं हूँ अंकित अवस्थी आज के सेशन में चर्चा है एक ऐसे मुद्देखी जिसने पूरे देश को जगजोर कर रखा हुआ है और एक अथार्थ प्रश्ण हम सब के सामने लाकर खाड़ा कर दिया है प्रश्ण ये कि देश की बच्चियां, देश में महिलाएं किस प्रकार से सुरक्षित रहेंगी यह विशय जिसको आज मैं आपसे डिसकस करने जा रहा हूँ बस यहाँ इस विशय में लिखे गए नाम समय समय पर परिवर्तित होते रहेंगे लेकिन ये घटनाएं पहली बार नहीं हो रही है इसलिए जब आप इस घटना को सुनें जिसको मैं आपके साथ आज के सेशन में साजा करने जा रहा हूँ केवल इसे अपने नौलिज के पॉइंट आ व्यू से कि हाँ हमें पता होना चाहिए था इसलिए हमने सुन लिया उससे कहीं ज़्यादा इस घटना को सुनते समय इस बारे में चिंतन जरूर करियेगा कि देश में ये घटनाय किसी ना किसी कॉर्णर में कहीं ना कहीं किसी राज्य जिले, गाव, तब्गा, तैजील में कभी ना कहीं अंजाम ले रही है किस तरफ बढ़ रहे हैं हम, क्या हमारे देश में हमारी बेटियां, हमारी बहने, हमारी माताइं, हमारे घड़ की ग्रहनियां, क्या ये सब सुरक्षित हैं, इसी जो धिवान में रखते हुए आज के सेशन को आगे बढ़े इसके अलावा जो भी और आपके दिमाख में इससे के साथ हुए जो निर्मम घटनाएं हैं हत्याएं हैं वो हमारे देश को कभी न कभी जगजोरती हैं पर हम इतने व्यस्त हैं हमारे जीवन में कि हमें शायद वो उस समय तक ही प्रभावित करती हैं कुछ दिनों तक स्टेटस मेसेज बनती हैं फिर चाहे निर्भया हो या फिर हैदराबाद के अंदर हुआ महिला गैंगरेप हो यह सब चीजे कुछ समय तक हमें निश्यत ही जगजोरती हैं लेकिन उससे बढ़कर एक नए आकांड हमारे देश में होता रहता है शायद यह होता रहता है वाली जो नेजर है हमारी वही अब हमारी सबसे जोरी बन गया है तभी शायद यह घटना है हमारी बहनों के साथ महिलाओं के साथ हो रही है आए सुनते हैं साथ हो जारखंट के अंदर एक बच्ची है जो की टीन एज में है यानि कि अब तो है नहीं वो थी उसको एक स्टॉकर ने है स्टॉकर मतलब जिसका पीछा करने व चाहता था लड़की के साथ हमेशा रहना चाहता था ऐसी इस्थिती में चुकी वो साथ नहीं रह पाया उसने लड़की को एक दिन पहले धंकी दी 22 अगस्त के दिन धंकी दी पुलिस की जानकारी के अनुसार और 23 अगस्त के दिन सुबह 5 बजे उसके घर की किड़की को तो तारीक के पांच दिन बाद लड़की ने दम तोड़ दिया। बच्ची कहिए, लड़की कहिए, महिला कहिए, ये सब एक ही के रूप हैं, उसने दम तोड़ दिया। इस पूरी घटना के दौरान, बच्ची ने मरने से पहले अपना जो स्टेटमेंट दिया, जिसे डाइंग डिकलेरेशन कहते हैं, उसमें ये डिमांड किया गया, कि मुझे जिस प्रकार से मारा गया, या शाहरुख ने पेट्रॉल छिलक कर मुझे जला डाला। कैमरे पर उसमें ये पूरी बात बताई और कहा, कि जो मेरे साथ हुआ, वैसा ही उसके साथ हो, अंकिता नाम की जो ये बच्ची अब नहीं रही, इसने कहा, जैसे मैं मर रही हूँ, वैसी ही मौत शारुख को भी मिले, इस स्टॉकर का नाम शारुख था, ये जहारखंड की उस पीडिता के आखिरी शब्द है, मामला क्या है, ये यहाँ पर आपके सामने कुछ तस्वीरें हैं, जिनको देख करके आप अंदाजा लगा सकते हैं, 28 अगस्त के दिन की तस्वीरें जो सब के सामने है, उसके बाद से देश में ये मुद्दा काफी गंबीर तरीके से, इस मामले के अंदर बच्छी की लिए जो भी डॉक्टरी साहयता संभवती तत बाद में, वो सब की गई, लेकिन उसको बचाया ना जा सका, घटना का की है, तो घटना जारखंड का एक जिला है, दुमका, वहां की घटना है, जारखंड, जारखंड की तरफ अगर पूरवी अंस्थान जो है, वो देश का रेप में नंबर वन राज्य है, तो देश में महिलाओं के साथ जहां जो भी चल रहा है, आप बस चिंतन करिए, क्योंकि इस तरह की घटना है, डिसकासन में भी अगर आती है, आपके तो मेरा जो एक वाक्य है, हमेशा जो मैं आपसे कहता हू सुरक्षित आफ्टरॉल बने कैसे है, हम अपने व्यक्तित्व से बनाएं कि महिलाओं को भी कुछ सिखाएं, ये बड़ा सब्द है, बड़ा सवाल है, इसको सोचें, सुनें, देखें, तो जब प्राथमी की इलाज 23 अगस्त को अंकिता को राची के रिम्स में बरती कराया है, ये जब पुलिस इसको गिरफतार करते हुए लेकर गई है, तो इसे अपने इस काम पर बिलकुल अफसोस नहीं था, क्योंकि अगर अफसोस होता तो शायद ये इस तरह की बरबता पूर्ण हत्या करने के बाद अपना चेहरा कैमरे में दिखाने के योग न रहता, पर श संसकारों में कमी कहिए, समाज की कमी कहिए, क्योंकि सब का सयुक्त प्रभाव हमारे व्यक्तितव पर होता है, ये नड़का दो साल से इसको परिशान कर रहा था, शारुक इसको परिशान कर रहा था, दो साल से परिशान बच्ची ने क्या आपने पैरेंट्स को बताया, बि पुलिस में शिकायत की तो एक दिन पहले के शिकायत के आधार पर पुलिस ने आश्वस्त किया कि आगे से ऐसी घटना नहीं होगी। 22 अगस्त को शारुख ने पहले ही अंकिता को धमकी देदी थी कि यदि वो उससे बात नहीं करेगी तो उसे परिवार के साथ मार डालेगा। और 23 अगस्त को सुबह 5 बजे अंकिता की खिड़की से पेट्रॉल छिड़क कर उसे आग लगा दी। और लड़की ने पांचवे दिन तडब तडब कर जान दे दी। इस पांच दिन के दौरान इस बच्ची ने अपने द्वारा एक्जेक्यूटिव मजिस्ट्रेट के सामने बयान दिया। सजा नहीं हो सकती। केवल सजा दे करके आप क्राइम को खतम नहीं कर सकते। आपको बहुत बड़ा परिवर्तन समाज के अंदर लाना होगा। बहुत सारी चीजें आपको समाज के अंदर ऐसी करनी होगी जिसकी वजह से देश ऐसी घटनाओं से लड़ पाए है। अब सजा करेंगे। गटना से समझ ये कि अब इस सुनने वाले जितने भी हमारे दर्शक है ना उनमें से बहुत से लोग इस घटना के वाकई में गवा होंगे कि उन्होंने इस तरह की घटनाएं देखी हैं। बहुत सी बहन बेटियां इस तरह की घटनाएं होंगी कि जब वो कॉलेज गई हैं स्कूल गई है, उन्होंने इस प्रकार की घटना होते हुए देखी है लड़का उसको ना पाने की उसमें परिवार को लंबे समय से धमकी दे रहा था मुख्यमंत्री का बयान आया कि हम अपराधी को कड़ी से कड़ी सजा दे लाएंगे हेमन्त, सोरेन, मुख्यमंत्री है उन्होंने परिवार को दस लाख रुपे की सहायता राशी इस ग्रणित करत्ते के लिए देने के लिए कहा कि यसाब अब हम कर सकते है सरकारों को भी क्या करना चाहिए वो भी हम आज के सेशन में अंत में एक बार हम गटना जान लेते हैं इसके बाद में ये सारी न्यूज की दसलाख रुपे का चेक, फोटो सेशन हुआ सब कुछ हो गया, महिला कान ने कहा कि तस्वीरें जो है वो सोशल मीडिया पर सरकूलेट ना करें मतलब महिला आयोक का ये कथन भी सत्य है, लेकिन मجबूरी है मैंने भी इस चीज को आपको इसलिए बताया है तस्وीरें हमने भी यूज में लिए है टेक्निकल भाशा में इस तस्वीरें यूज नहीं होनी चाहिए ये महिला आयोक का भी संग्यान है लेकिन जारखंड हाई कोट ने इस मामले पर संग्यान लेते हुए DGP को तलब किया और DGP को तलब करने के बाद में उनको इस मामले की जाच की बात कही इस मामले की जाच SIT के द्वारा की जाएगी SP के अध्यक्षता में Special Investigation Task Force का गठन किया गया ये इस मामले की गंभीरता देखते हुए हर बहर कॉर्णर पर इस घटना के हर पहलू पर ध्यान देगी अब सवाल बहस के रूप में ये उठ रहा है कि इसमें शारुक को कौन सी सजा मिल सकती है चुकि उसने जहर जैसे या पेट्रोल जैसे छड़क कर जलाने की कौशिश की है आप रादिक धमकी दी है हत्या की है तो ऐसी स्थिति में IPC की धारा 328, 506, 302 के तहर उसके उपर केस दर्ज कराया जा सकता है उसी के दहर दहरा दहराएं दर्ज की गई है और अब प्रयास ये रहेगा कि ये rarest of the rare केस में दर्ज किया जाए ताकि उसको फासी के फंदे तक पहुँचाया जा सके जारखंड के अंदर हुई है घटना, इस विशय के उपर एक पहस और सोशल मीडिया पर छिड़ी हुई थी कहीं एक जगह पर बच्ची की उमर 19 साल कोट कर दी गई थी, लेकिन बच्ची 19 साल की ना होकर 15 साल 9 महीने की थी नाबालिक थी, क्योंकि पॉक्सो एक्ट के अंदर, ये एक मीडिया के अंदर इसके एक मार्कशीट वाइरल हुई जिसमें इसकी एज वगएरा सब पता चली उस मार्कशीट के माध्यम से ये पता चला कि ये बच्ची अभी टीन एज में थी, 16 साल से कम की थी और 16 साल से कम की बच्ची के साथ लगातार इस प्रकार की जो घटना हो रही थी इसका मतलब इसके उपर जो मामला दर्ज किया जाएगा, वो पॉक्सो एक्ट के तहट भी किया जा सकता है उनको इस एक्ट के तहट कवर किया जा सकता है पनिश्मेंट के रूप में मिनिवम साथ साल की पॉक्सो एक्ट के अंदर सजा है हलाकि रेयरिस्ट अफ दी रेयर केस के अंदर, आईपी सी के अंदर उसको फासी की सजा भी मिल सकती है क्योंकि हत्या का मामला है लेकिन इसमें पॉक्स वैक्ट का मामला भी बनता है महीला के बयान है बयान इसमें ये बोलती हुई पाई गई है मैं आपको वो दिखा कर चलाना नहीं साचाओंगा हमारी टीम ने डाल कर दिया है लेकिन आप इतना चान लीजे कि बच्ची ने ये का है कि जिस तरह की दुरगटना मेरे साथ हुई मैं चाहती हूँ कि उसके साथ वैसा ही बरताव किया जाए डाइंग डिकलेरेशन मरने से पहले उस बच्ची ने ये डिमांड में कहा कि जो मेरे साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो और मरने से बूर्व जब बच्ची मर रही थी तो कहते हैं कि जब भी कोई मरने वाला व्यक्ति होता है और उसके द्वारा अंत में जो कहा गया कथन होता है और उसके आधार पर आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा दिलाई जा सकती है साथियों ये तो मैंने आपको पूरी घटना बता दी हाला कि इस घटना को बताते समय मैंने अपने emotions को कितना control किया है मेरा normally ये flow नहीं होता है जिस तरह से मैं बता रहा हूँ मेरे शब्द जबान पर आ नहीं रहे हैं बहुत लंबे समय से मैं इस चिंता में था कि मैं कैसे इस सेशन को आपके साथ लेका रहा हूँ घटना दो-तीन दिन से आँखों के सामने तैर रही है लेकिन हिम्मत नहीं हो पा रही थी क्योंकि कहीं न कहीं अंदर से घबरहट होने लगती है अंदर से ऐसा लगने लगता है कि हम किस समाज में आ गए हैं कैसे हमारी बहन बेटियों किस रक्षा सुनिश्चित की जाए तो अब मैं इस घटना के माध्यम से पूरे अंकित परिवार की तरफ से जो बच्ची इस धरती पर नहीं है अब उसको हम अपनी तरफ से सांत्पना अर्पित करते हैं अंकिता की आत्मा को इश्वर अपने श्री चरणों में इस्थान दे उसे न्याय मिले लेकिन साथियों अब एक आप सब से अपील अपील थोड़ी गंबीर है सेशन से भी गंबीर है तो क्रिपया करके आप उसको थोड़ा गंबीरता से ले साथियों बहुत से मुद्दे बात की जा सकती है आज लेकिन एक छोटी सी बात जो मैं आपके साथ कहते हैं कि भावनाओं में इस समय जो मेरे साथ भाव हैं वो आपके साथ भी होंगे निश्चित ही निवेदन ये है कि हमारे घर की बेटियों के साथ जो इस समय हो रहा है ये जो बच्चियां स्कूल कॉलेज जाती है इनको देखने के लिए इनके पीछे चलने के लिए जो स्टॉकर्स भूमते हैं इनसे बचा कैसे जाए क्या है इसका समादान कुछ लोग कहते हैं कि पुलिस में जाके कंप्लेंट कर दो कुछ लोग कहते हैं कि परिवार वालों को साथ लेकर जाओ इवन परिवार के कुछ सदेश्टे कहते हैं कि बेटा रास्ता बदल लो मैंने बहुत सी कहानिया पढ़ी सुनी क्योंकि मैं बहुत सारी स्टूडेंट्स के संपर्क में रहा हूं उनके अंदर निकल के आता है कि सर घरवालों ने स्कूल जाने से रोक दिया कुछ ने कहा कि हमारी स्कूल छुडवा दी कुछ ने कहा हमारा कॉलेज घरवालों ने छुडवा दिया अल्टिमेटली अगर हम इस पूरे समाज को वाकई में देखे ना साथियों तो हम जिस तरह के समाज का निर्मान कर रहे हैं इसमें कहीं न कहीं अब हमें जरुवत है अपनी बच्चियों को इस योग्य बनाने की कि वो अपनी सुरक्षा के लिए खुद सक्षम हो ये समाज, पुलिस, राजनेता, परिवार जन ये जो सुरक्षा देने की बात करते हैं वो महिला को अबला नारी के रूप में देखते हुए करते हैं लेकिन ये सभी लोग भूल जाते हैं कि इस रष्टी के जन्म दाता हम और आप सब का पैदा करने वाली महिला ही है जिसने हमें बनाया है वो अपनी सुरक्षा रिफाज़त करना भी जानती है क्योंकि जब हम छोटे थे तो हमें किसी प्रकार के आज ना आए ये सुनिश्चित करने का काम किसी महिला नहीं किया था वो हमारी माँ थी हमारी माँ ने हमारे परिवार के सदस्चों ने आज घर की ग्रहनी आपने बच्चों के जो देखवाल करती है इसका मतलब नारी नाराइनी है ये उसको एहसास अगर परिवार में दिला दिया जाए तो वो ऐसास ही उसके आत्म विश्वास का सबसे बड़ा कारण बनेगा सवाल बनता है सर किसी ने हमारी तरफ इस टॉक किया तो हम करें क्या क्योंकि ये बहुत बड़ा विशे है मेरे घर में खुद के परिवार में बच्ची आए और सबसे बड़ी बात ये है कि महिलाएं घर में ही सुरक्षित नहीं है आप भार में सुरक्षित देने की बात तो बाद में करिएगा साब घर में भी सुरक्षित कैसे करें मैं जो प्रयास करता हूँ आप सबसे उसकी गुजारिश करूँगा और वो ये है और हो सकता है कि मैं काफी सम्रद परिवारों में से एक में हूँ शायद मेरे साथ वो चैलेंजिस ना हो जो बहुत से दिल लोगों के पास में हो लेकिन फिर भी मैं आप सबसे यही कहना चाहूँगा साब कि अगर हो सके तो अपनी बच्चियों को उनकी ताकत का एहसास दिलाएं उन्हें सक्षम बनाएं उन्हें वो सारी चीजें सिखाएं उन्हें उनकी बोली का एहसास कराएं उनकी आवाज का उनके रुत्बे का एहसास कराएं उनको उनकी ताकत का एहसास कराएं और इस बात में बिल्कुल शर्म ना करें, जब आपकी बच्ची खुद की ताकत दिखाने के लिए कभी मंच की मांग करें, चाहे वो किसी भी रूप में हो, चाहे वो स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करके हो, चाहे वो कुष्टी, दंगल, जुडो कराटे, महिलाओं को ज जब आप पर जुल्म हो रहा हो, ये जितने भी स्टॉकर या फिर परिशान करने वाले लोग होते हैं, बड़े ही बुझ दिल प्रकार के लोग होते हैं, मैं आपको बता दू साथियों कि मैं, मतलब, खेर आप मेरे बारे में कहीं न कहीं से बहुत कुछ तो जानते ही हैं, ये एक तजुर्बा मान लीजिए, आप खुद भी उस समाज के हिस्से हैं, शर्म आती है बहुत बार ये सोचते हुए, कि कुछ लोग समाज के अंदर लड़के होने के नाम पर दाग हैं, दब्बे हैं, और जब वो धब्बे हैं, तो उन धब्बों की वज़े से पूरा प इंसान पर हमारे ही समाज का, हमारे ही संसकार का प्रभाव हैं, और जब प्रभाव हैं तो आप सबसे गुजारिश ये हैं, कि हमारे समाज के अंदर रह रहे ही बच्चीओं को पुरुषों से बचाने की आवशकता नहीं है, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो भी इसलिए वो इस प्रकार की हरकते कर रहा है, जो मर्द होता है, वो सबसे पहले ये सुनिश्चित करता है, कि तेश की, दुनिया की, घर की, परिवार की महिलाएं इज़त से जी हैं, घर के संसकारों में पुरुषों को जब ये मरदान की सिखाई जाती है, कि तुम इंसान ब इश्वास है कि आप वाकई में एक योग्य पूरुश है तो आप सबसे एक इतनी सी गुजारिश है कि आपकी प्रजेंस में किसी भी महिला बेहन बेटी को ये एहसास ना हो कि वो एस्वरक्षित है और केवल शब्दों से नहीं उसे योग्य बनाईए उसे योग्य बनाईए कि उसे किसी की सहायता की जरुवत ना पड़े महिलावम बहुत शक्ती है और उसको बताईए कि कैसे किसी भी इस प्रकार के व्यक्ती से निप्टा जा सकता है कि किसी भी परिशानी को आने से पहले ही अगर कुचल दिया जाए जब कोई सांप मूँ उठाए उसके फन को वह सामने शिकायत और फिर आमना सामना करने की हिम्मत हमारी बच्चियों में दें मैं केवल इतना ही आप सब के साथ आज के सेशन में गुजारिश करना चाहूँ फिलाल के लिए इतना ही साथियों दिल आपका भी दुखी है मेरा भी दुखी है मैं कुछ मेरा ये नॉर्मल जैसा मैं कर पाता हूँ वैसा हो नहीं पा रहा है तो मैं आप सबसे इतना ही कहता हूँ कि आप सभी प्लीज समाज के लिए इतना कर जाईए कि बड़ो का सम्मान हो सके छोटों को प्यार मिल सके और महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें धन्यवाद